The Islamic regime in Iran, um, they they stopped their regular programming and they're they're posting this.
साथियों, पिछले सत्रह घंटों से सारी दुनिया की नजरें ईरान के president Ibrahim Raisi helicopter accident पर टिकी हुई थीं। आधी दुनिया की रेस्क्यू टीम्स उन्हें ढूंढने में लगी थीं। राष्ट्रपति रईसी अजरबैजान एक कार्यक्रम के लिए जा रहे थे। जब ईरान ने राष्ट्रपति रईसी के हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरी, तब तीन हेलीकॉप्टर एक साथ चले थे। दो हेलीकॉप्टर हिफाजत के साथ अपनी मंजिल को पहुंच गए, लेकिन राष्ट्रपति रईसी का हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। जायोनी मीडिया की तरफ से लगातार सोशल मीडिया पर रईसी के मौत का जश्न मनाया जाता रहा। वहीं दूसरी तरफ इस्लामी दुनिया रईसी के सेहत की दुआ कर रही थी।
همبستگی ملی رو. دلنگرانی که درست کرد دلبستگی رو که نتیجهش داره میشه همبستگی. که ید الله فوق.
आज 20 मई 2024 सुबह आठ बजकर उनतीस मिनट को प्रेस टीवी ग्लोबल के मुताबिक खबर आई है कि ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी अब हमारे बीच नहीं रहे। लेकिन अब भी सवाल वही है, जब मौसम ठीक नहीं था तो उड़ान भरने की इजाज़त कैसे मिली? अगर मौसम ठीक था तो रईसी के हेलीकॉप्टर का क्रैश होना कोई साजिश थी? वित्त मंत्री और राष्ट्रपति एक ही हेलीकॉप्टर में क्यों थे? हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने की मंजूरी क्यों मिल गई? राष्ट्रपति के हेलीकॉप्टर को छोड़कर दूसरे दो हेलीकॉप्टर हिफाजत के साथ अपनी मंजिल तक पहुंचने में कामयाब कैसे हुए? विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्ला हयान, अयातुल्ला अल हाशमी, तबरीज मस्जिद के इमाम, पूर्वी अजरबैजान प्रांत के गवर्नर मलिक रहमती अब हमारे बीच नहीं रहे। हम रब्बे काबा से उनके मगफिरत और जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम की दुआ करते हैं। अगले वीडियो में जानेंगे खबर विस्तार से, क्या हुआ, कैसे हुआ, साजिश थी या एक्सीडेंट, अब आगे क्या होगा। तो जुड़े रहे हमारे साथ। आप देख रहे हैं SD24, मैं हूं मैरा कुरैशी।